Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज एक नई रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं जो कि वैकेंसीज आउट की गई है, गैस कंपनी से निकाली गई है। बेसिकली एक गैस कंपनी है, ये टोटली गवर्नमेंट लीड करती है, यानी कि एक तरह से गवर्नमेंट जॉब है, वो भी परमानेंट जॉब्स है। इसकी जो कंपनी का नाम है Assam Gas Company Limited, जो कि असम गवर्नमेंट इसे लीड करती है। तो लोकल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज है, टेंथ पास विद आईटीआई के स्टूडेंट के लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। यार गैस कंपनी में सैलरी बहुत ज़्यादा मिलती है क्योंकि बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। एक चीज़ समझो कि ऑयल, आपने सुना होगा कि ऑयल इंडिया लिमिटेड हो गया या फिर ओएनजीसी हो गया या फिर ऑयल की कोई भी कंपनी, गैस की कोई भी कंपनी हो गया, डिफरेंट यही है कि वहाँ पर सबसे ज़्यादा सैलरी क्यों मिलती है, क्योंकि सबसे ज़्यादा रिस्की होता है। उसमें से सबसे ज़्यादा जो रिस्की है वो आपका गैस कंपनी होता है। तो गैस कंपनी में जितनी भी ज़्यादा रिक्रूटमेंट होती है वो बहुत ज़्यादा सैलरी प्रोवाइड करती है, बिकॉज रिस्क ज़्यादा है, तो रिस्क ज़्यादा होगा तो सैलरी ज़्यादा होगी। मर्चेंट नेवी का नाम सुना है आपने? मर्चेंट नेवी में लाखों की सैलरी होती है। अब क्यों होती है? क्योंकि रिस्क ज़्यादा है भैया। अब जाओगे हमेशा छः से सात महीने आपको जो है वो टोटल सी पे ही रहना पड़ता है, यानी कि एक जहाज़ में ही रहना पड़ता है, तो उसमें सैलरी ज़्यादा होती है, रिस्क ज़्यादा होता है, डूब गया, क्या हो गया, home sickness, sea sickness, water sickness, कई सारी सुविधाओं से जो उलझना पड़ता है, जिसके कारण जो है वहाँ की सैलरी बहुत ज़्यादा मिलती है। लेकिन काफ़ी ज़्यादा लग्जूरियस जॉब मानी जाती है वो। काफ़ी सारे कैंडिडेट अगर चाहते हैं मर्चेंट नेवी पे मैं वीडियोज़ बनाऊँ तो कमेंट करके ज़रूर बताना, बहुत अच्छी जॉब है लेकिन वो। इसी तरह गाइस यही है कि सैलरी जो आपको तैंतीस हज़ार दिखा रही है, इससे भी ज़्यादा सैलरी आपको मिलती है गैस कंपनी में। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, eligibility condition, selection process, application process वगैरह क्या होने वाली है। Let start now. इससे पहले मैं बता दूं, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको हमेशा मिलती रहे। सो गाइस ये है official notification the Assam gas company limited, ये गवर्नमेंट ऑफ असम जो है वही इसे लीड करती है। बेसिकली ये वैकेंसी है टोटली परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज है, यानी कि आप जब इस पे ज्वाइन करोगे रेगुलर वैकेंसी होगी आपकी, यहाँ पे परमानेंट जॉब्स मिल जाएगी। ये जो प्रेजेंट हेडक्वार्टर है द टाउन ऑफ दुलजान, ये दुलजान है डिस्ट्रिक्ट है जो कि डिब्रूगढ़ में, देन आपका असम में ये बेस है। इसके बाद जोरहाट, ये सब स्टेट जो सॉरी ये सब जो डिस्ट्रिक्ट है ये काफ़ी इंडस्ट्रियल एरिया है, यहाँ पर आपकी रिक्रूटमेंट के हिसाब से आपकी सिलेक्शंस होने वाली है। देखो गाइस इंडस्ट्रियल एरिया जो है ना एक्चुअली असम में ये काफ़ी यहीं पर है। आपको पता है कि आपका जो सबसे पुराना तेल की जो कारखाना है, यानी कि तेल जो खोजा गया था वो हमारा यहीं पे खोजा गया था डिगबोई में, आपको पता है वो भी असम में स्थित है। तो दैट इज़ ग्रेट अपॉर्चुनिटी, तेल का भंडार है यहाँ पे, यहीं से रिक्रूटमेंट आउट की गई है। देखो वैकेंसीज की मैं बात करूं तो फिटर ट्रेनिंग की रिक्रूटमेंट सबसे पहली, इसमें अप्लाई करने के लिए टेन ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, एच एस एल सी, देखो ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, but full time I T I fitter pass.
फ्रॉम गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज से होना चाहिए, वो भी government of Assam recognise institute. Otherwise आपने एनसीवीटी एससीवीटी से किया है तो दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें टोटल 10 वैकेंसीज है। डीजल मैकेनिक ट्रेनिंग की वैकेंसी इसमें टोटल दो है। आईटीआई पास आउट होना चाहिए इंजन डीजल मैकेनिक में, याद रखना। उसके बाद इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी है, इलेक्ट्रिशियन की भी दो वैकेंसीज है। फुल टाइम आईटीआई इलेक्ट्रिशियंस होना चाहिए। वायरमैन ट्रेनिंग में वायरमैन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एक वैकेंसीज है। वेल्डर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसमें दो वैकेंसीज है। मैकेनिक कम ऑपरेटर ट्रेनिंग की अप्लाई कर सकते हैं, इसमें भी आपकी जो है दो वैकेंसी। इसमें मशीन ट्रेड वाले एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। एज की मैं बात करूं, 18 साल से लेकर 40 साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन एज जो होगी वो असम गवर्नमेंट के हिसाब से होगी। बट याद रखना असम स्टेट का डोमिसाइल्स होना चाहिए, क्योंकि मैं पहले बता चुका हूं आपको कि लोकल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। मंथली जो स्टाइपेंड आपको इसमें मिलेगी ट्रेनिंग के हिसाब से वो आपको दस हज़ार मिलेगी। जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आपकी गाइस जो सैलरी है वो बहुत हाईली सैलरी से आपकी स्टार्टिंग सैलरी होने वाली है। अदरवाइज रिजर्वेशन के हिसाब से असम स्टेट के कैंडिडेट देख लेना। सिलेक्शन जो इसमें होने वाला है और पहले जितने भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे उसको रिटन टेस्ट के माध्यम से ही सिलेक्शन में ली जाएगी। उसके बाद आप पे आपको स्किल टेस्ट भी लिया जा सकता है। इंग्लिश यहाँ पे पैरामीटर्स का क्या होने वाला है, किस हिसाब से आपका मार्क्स डिक्लेयर होगा, सिलेक्शन की प्रोसेस को लेकर आप इसे देख सकते हैं। अब एक ही स्टेट के लिए कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं, तो यही होता है यार। ऑयल इंडिया से जब वैकेंसीज निकलती है तो अरुणाचल प्रदेश असम को ही मिलता है, अब गैस से निकली है तो उसमें अरुणाचल असम को ही मिला है। तो ये सब थोड़ा अन्याय होता है अदर स्टूडेंट्स के साथ। देखो क्या कर सकते हैं, इस डिपार्टमेंट से वैकेंसीज निकली है तो जैसी मर्जी इनकी। अब देखो इसकी जो फॉर्म है अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 31 दिसंबर 2022 तक रखी गई है। तो हमने कुछ अभी टाइम है आपके पास अप्लाई करने की, जाओ जल्दी से फॉर्म फिलअप कर लो। कुछ डाउट है तो comment ज़रूर कर लेना, और जो भी है एक बार इसे रीड करके comment ज़रूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।